आप में से हर किसी ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी मेडिसिन ज़रूर खाई होगी और आप सोचते होंगे जब हम मेडिसिन को ओरली यानी कि माउथ के थ्रू ले सकते हैं तो फिर हमें इंजेक्शन की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमें इंजेक्शन की ज़रूरत क्यों पड़ती है और इंजेक्शन कितने type के होते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि हमारी बॉडी में ड्रग किस तरह से एंटर होती है, यानी कि हमारी बॉडी में ड्रग के रूट्स क्या हैं। तो देखिए, हमारी बॉडी में ड्रग्स या मेडिसिन को पहुंचाने के लिए कई सारे रूट होते हैं। तो पहले हमें ये जानना जरूरी है। तो मेनली हमारी बॉडी में दो तरह के रूट होते हैं, सिस्टमिक एंड लोकल। तो लोकल में क्या आता है, जितनी भी आप क्रीम यूज़ करते हैं और ऑइंटमेंट यूज़ करते हैं वो सभी लोकल में आते हैं, जैसे कि skin topical, intranasal, ocular drops, यानी कि जितने भी आप ड्रॉप्स यूज़ करते हैं, चाहे आँख की हो चाहे कान की हो, वे सभी लोकल में आते हैं। तो देखिए, जो भी हम दवाई लेते हैं उसे हमारी बॉडी में पहुंचने के लिए कई सारे रास्ते होते हैं, यानी कि उसे तरह तरह के रास्तों से होकर हमारी बॉडी में पहुंचना होता है। तो यहाँ पर उसी के बारे में बताया गया है। तो मेनली दो तरह के रास्ते होते हैं, एंट्रल एंड पेरेंट्रल। अब इनमें अंतर क्या है? तो देखिए, एंटर का मतलब होता है यहाँ पे इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन मीन्स हमारी आंत, यानी कि जो भी दवाइयाँ हमारी आंत में होकर गुजरती हैं, यानी कि पहले वो हमारी आंत में जाएंगी फिर हमारे ब्लड में जाएंगी, तो उन दवाइयों को एंट्रल के अंतर्गत रखा गया है। तो इसमें कई सारी कैटेगरी है, जैसे कि ओरल। ओरल ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो कि हम अपने मुंह से लेते हैं। आप बहुत सी मेडिसिन अपने मुंह से लेते होंगे, वो सभी ओरल में आती है। इसके बाद है सबलिंगुअल, यानी कि कुछ दवाई हम अपनी जीभ के नीचे रखते हैं, उन्हें सबलिंगुअल कहते हैं। एंड रेक्टल, और कुछ दवाई हमें रेक्टम के थ्रू या फिर एनस के थ्रू दी जाती है, उन्हें रेक्टल कहा जाता है। देन इसके बाद है यहाँ पर पेरेंट्रल। तो इसका मतलब क्या है? तो देखिए यहाँ पे है पर प्लस एंट्रल, यानी कि यहाँ पर इंटेस्टाइन को बाईपास कर दिया जाता है, यानी कि मेडिसिन इंटेस्टाइन या फिर हमारे पेट में नहीं जाती है, सीधे हमारे ब्लड में जाती है। तो इसमें कौन कौन सी कैटेगरी है? इसमें पहली कैटेगरी है इनहेलेशन, यानी कि ऐसी मेडिसिन जिन्हें हम इनहेल करते हैं। आपने अस्थमा के पेशेंट में देखा होगा कि वो इनहेलर का यूज़ करते हैं, जिसमें वो मेडिसिन को खींचते हैं, तो वो सीधे हमारे ब्लड में जाती है। इसके बाद यहाँ पर इंजेक्शंस, तो ये जिसे हम पढ़ने वाले हैं, तो सभी इंजेक्शंस पेरेंट्रल में आते हैं क्योंकि ये सभी हमारे सीधे ब्लड में जाते हैं। तो इंजेक्शन कितने type के होते हैं वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, intravenous, intramuscular, subcutaneous, intra arterial, intra articular, intrathecal and intradermal. तो इनमें से जो ज़्यादा यूज़ होते हैं हम उन्हीं के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, मेनली हम चार तरह के इंजेक्शन यूज़ करते हैं, intramuscular, subcutaneous, intravenous and intradermal. तो इसे समझने से पहले हमें स्किन के बारे में जानना होगा कि स्किन में कौन कौन सी लेयर होती है। यहाँ पे हमने स्किन की लेयर का डायग्राम लिया है जिससे आप इसे अच्छे से समझ जाएं। तो देखिए, हमारी त्वचा में कुछ लेयर पाई जाती है। तो सबसे ऊपर होती है एपिडर्मिस। तो ये वो लेयर होती है जिसे आप अपने हाथ से छू सकते हैं और दिख सकते हैं, और इसमें मेलानोसाइट पाई जाती है जिसके कारण हमारी बॉडी का रंग फिक्स होता है। इसके नीचे होती है डर्मिस। तो देखिए, डर्मिस में क्या होता है, डर्मिस में हमारे हेयर फोलिकल्स यानी कि हमारे बाल पाए जाते हैं, हमारी स्वेट ग्लैंड पाई जाती हैं, हमारी ब्लड वेसल भी इसमें ही पाई जाती हैं, जैसे कि आर्टरी, वेन सब इसी में पाई जाती हैं।
और हमारी नर्व्स भी इसी में पाई जाती हैं। इसके नीचे होता है सब क्यूटेनियस टिश्यू। तो इसमें क्या होता है, तो यहाँ पर फैट पाया जाता है, यानी कि एडिपोज टिश्यू पाया जाता है। और इसके नीचे होती है मसल्स, यानी कि मसल सबसे नीचे होती है। सबसे ऊपर epidermis, then dermis, then subcutaneous tissue and last में है यहाँ पर मसल। तो अब हम इसे समझ लेते हैं। तो सबसे पहला injection है यहाँ पे Intramuscular. जैसे कि नाम से पता चल रहा है मस्कुलर, यानी कि ऐसा injection जो कि हमारे मसल्स में दिया जाता है और इसे शॉर्ट फॉर्म में हम I am भी कहते हैं, I am. तो देखिए इसमें क्या है, आपने देखा है कि हमारी मसल सबसे नीचे पाई जाती थी, तो इसलिए हमें इसे बिल्कुल सीधा लगाना होगा, यानी कि 90 डिग्री पे लगाना होगा, जिससे ये हमारी मसल्स तक पहुंच सके, इसलिए इसे Intramuscular injection कहा जाता है। इसके बाद है यहाँ पर subcutaneous. तो आपने देखा था हमारी जो लास्ट लेयर है यानी कि मसल्स हैं, उसके ऊपर एक लेयर पाई जाती है जिसे हम कहते हैं subcutaneous, जिसमें कि हमारा फैटी टिश्यू होता है, यानी कि हमारा फैट पाया जाता है। यदि हमें इसमें injection लगाना हो तो हमें injection को 45 डिग्री पर लेना होगा, जिससे ये वहाँ तक पहुँच सके। Then इसके बाद है यहाँ पे इंट्रावेनस, यानी कि ऐसे injection जो कि हमारे वेन में लगाए जाते हैं। और आप जानते हैं हमारी वेन, आर्टरी, ये सभी डर्मिस में पाई जाती है, जो कि हमारी स्किन की सेकंड लेयर है। तो देख पा रहे हैं आप, यदि हमें इसमें लगाना होगा तो हमें injection को थोड़ा सा टेढ़ा करना होगा, यानी कि 25 डिग्री पर लेना होगा, तभी वो हमारी उस लेयर तक पहुंच पाएगा। एंड लास्ट है यहाँ पे इंट्राडर्मल। तो डर्मल का मतलब है यहाँ पे एपिडर्मल, एपिडर्मल यानी कि हमारे स्किन की सबसे ऊपर की लेयर। यदि हमें इसमें लगाना होगा तो हमें injection को बिल्कुल इस तरह से लगाना होगा, यानी कि 10 से 15 डिग्री पर लगाना होगा, जिससे वो उसमें पहुंच सके। अब आप सोच रहे होंगे कि ये injection इस तरह से क्यों लगाए जाते हैं। तो देखिए इन सभी injection के अपने अपने रोल होते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी को एंटीबायोटिक देनी है या फिर वैक्सीन देनी है, तो मैक्सिमम वैक्सीन जो है हमारी मसल्स में लगाई जाती हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम उसे Intramuscular injection लगाएंगे। या फिर किसी को इंसुलिन लगानी है तो ऐसी कंडीशन में हम उसे subcutaneous injection देंगे। या फिर हमें किसी का एलर्जी टेस्ट करना है या किसी मेडिसिन की टेस्टिंग करनी है तो हम उसे इंट्राडर्मल देंगे, यानी कि हम उसकी स्किन में चेक करेंगे। तो इस तरह से injection लगाए जाते हैं। अब हम इनके बारे में बारी बारी से जान लेते हैं। तो आज हम बात करेंगे Intramuscular injection यानी कि आईएम की, यानी कि ऐसे injection जो कि हमारी मसल्स में लगाए जाते हैं। बाकी injection के बारे में हम अगली वीडियो में जान लेंगे। तो देखिए ये injection हमेशा 90 डिग्री पर लगाए जाते हैं, जिससे ये हमारी मसल्स तक पहुंच सकें, क्योंकि आप जानते हैं हमारी मसल्स बिल्कुल नीचे पाई जाती है, यानी कि हमारी स्किन के नीचे पाई जाती है। अब हम जान लेते हैं कि ये injection कहाँ कहाँ पर लगाए जाते हैं और किस किस कंडीशन में लगाए जाते हैं। तो देखिए आप इन्हें पहचानेंगे कैसे, तो देखिए जो injection के वायल होते हैं उन पर लिखा रहता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है फॉर Intramuscular यूज़ ओनली, यानी कि ये injection केवल Intramuscular यानी कि आईएम के लिए है। इसके अलावा यहाँ पे भी लिखा हुआ है आईएम और आईवी यूज़ ओनली, यानी कि इस injection को हम आईएम या फिर आईवी दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमारी बॉडी में injection लगाने के लिए कुछ साइट होती है, यानी कि हम injection को हर जगह नहीं लगा सकते, इनकी कुछ पर्टिकुलर साइट होती है जहाँ पे हमें इन्हें लगाना चाहिए। तो ऐसे ही Intramuscular की भी है। तो Intramuscular की मेनली दो साइट होती हैं। पहली है डेल्टोइड मसल, जो कि हमारी कंधे की मसल होती है, और यहाँ पर हम injection को लगा सकते हैं। तो इसे हम और अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए ये है हमारी डेल्टोइड मसल, जो कि हमारे कंधे पे होती है और हमारे अपर आर्म में होती है। तो यदि हम अपनी दो उंगली इस तरह से रखते हैं तो जो नीचे का एरिया होता है, ये पिरामिड होता है, इसमें हम injection लगाते हैं। तो आपने देखा होगा जितनी वैक्सीन आजकल लग रही हैं कोरोना वाली, वो सभी इसी में लग रही है, क्योंकि ये हमारा Intramuscular injection यानी कि आईएम है।
तो देखिए आईएम की दूसरी अच्छी साइट है ग्लूटियल मसल, जो कि हमारे हिप में पाई जाती है। तो यहाँ पे हमें कैसे पहचान करनी होगी कि injection हमें कहाँ लगाना है। देखिए मान लीजिए ये हिप है और इसमें हम इसे चार पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं इस तरह से। तो जो इसका अपर लेटरल पार्ट होता है, यहाँ पर हम injection को लगाते हैं। तो हमेशा यहाँ पर हम injection की टू थर्ड निडल को ही एंटर करते हैं। देखिए injection हमें बहुत सावधानी से लगाना चाहिए क्योंकि हमारी बॉडी में नर्व्स पाई जाती हैं। यदि गलती से नर्व में injection लग गया तो हमारी बॉडी में प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे ग्लूटियल मसल में एक नर्व पाई जाती है जिसका नाम है सियाटिक नर्व, जो कि इस तरह से नीचे जाती है। यदि गलती से इसमें injection लग जाता है तो हमारी जो टांग है वो पैरालाइज हो सकती है। तो इसलिए हमें बहुत सावधानी से injection लगाना चाहिए। अब हम जान लेते हैं कि आईएम का यूज़ कब कब किया जाता है, यानी कि Intramuscular injection कब कब दिया जाता है। तो यदि किसी को एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं जैसे कि पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, तो हम आईएम का यूज़ करते हैं। इसके अलावा यदि किसी को वैक्सीन दी जाती हैं तो उस कंडीशन में भी आईएम का यूज़ किया जाता है। और इसके अलावा यदि किसी को हार्मोनल थेरेपी दी जाती है जैसे कि टेस्टोस्टेरोन दिया जाता है, तो तब भी हम आईएम का यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो में हमने आईएम के बारे में जान लिया है। अब हम ये भी जान लेते हैं कि एंट्रल और पेरेंट्रल में अंतर क्या होता है। देखिए एंटर का मतलब होता है ऑफ इंटेस्टाइन, यानी कि ऐसी मेडिसिन जो कि हमारे इंटेस्टाइन के थ्रू हमारी बॉडी में जाती हैं वो सभी एंट्रल रूट में आती हैं। जबकि ऐसी मेडिसिन जो कि हमारे ब्लड के थ्रू हमारी बॉडी में एंटर करती है, यानी कि सीधे हमारे ब्लड में ही जाती हैं, वो पेरेंट्रल होती है, यानी कि बियॉन्ड इंटेस्टाइन। और यहाँ पे दिया हुआ है, तो देखिए ये जो होती है ये स्लो एक्टिंग होती है, यानी कि हमारी बॉडी में धीरे धीरे पहुँचती है, क्योंकि आप जानते हैं इन्हें पहले हमारे पेट में जाना होता है, उसके बाद ये हमारे ब्लड में जाती हैं। जबकि पेरेंट्रल जो होती हैं ये फास्ट एक्टिंग होती हैं, यानी कि ये सीधे हमारे ब्लड में चली जाती है। और जो पेरेंट्रल मेडिसिन है वो मैक्सिमम इमरजेंसी में यूज़ की जाती है। और इसके अलावा जो एंट्रल रूट की मेडिसिन होती है इनकी बायो अवेलेबिलिटी काफ़ी कम होती है, यानी कि यदि हम इसे टेन एम जी लेंगे, मान लीजिए किसी ने टेन एम जी कोई गोली ली, तो वो हमारे ब्लड में जाकर चार या पाँच एम जी ही पहुँचेगी, बाकी हमारे पेट में ख़त्म हो जाएगी। जबकि पेरेंटल रूट में क्या होता है, यदि किसी ने टेन एम जी का injection लिया तो वो उसके ब्लड में टेन एम जी ही पहुँचेगा, क्योंकि वो सीधा ही उसके ब्लड में जा रहा है। तो ये इनमें अंतर है। तो इस वीडियो में इतना ही था। इस वीडियो में हमने देख लिया है आईएम के बारे में, बाकी injection हम अगली वीडियो में देख लेंगे। Thank you very much.